हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे साथियों। मेरे प्यारे साथियों, झारखंड से एक लेटेस्ट अपडेट latest news आ रहा है और ये स्टूडेंट्स कैंडिडेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खास करके एसएससी और jssc. मेरे प्यारे साथियों, jssc ke niyamo में कुछ बदलाव हुआ है। चलिए हम लोग जानते हैं कि क्या बदलाव हुआ है। तो मेरे प्यारे साथियों, बात करते हैं jssc का या फिर एसएससी का, तो दो गो एग्जाम होता था, है ना। देखिए नियम बदला हुआ है आपका jssc में, एसएससी में नहीं, jssc में, झारखंड एसएससी में, है ना। तो देखिए अब तक क्या होता था कि दो गो एग्जाम होता था, एक पीटी और एक मेंस। पहला एग्जाम का नाम पीटी था, पहला एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद सेकेंड एग्जाम मेंस का एग्जाम होता था। तो देखिए अब झारखंड सरकार ने कुछ jssc में बदलाव किया है। अब देखते हैं jssc में क्या बदलाव हुआ है। तो चलिए पूरा न्यूज को देखते हैं कि न्यूज क्या कहता है। देखिए, झारखंड राज्य कर्मचारी चयन चयन आयोग, जिसको हम लोग बोलते हैं jssc, अब पीटी और मुख्य परीक्षा जिसको बोलते हैं मेंस की जगह अब एक ही परीक्षा लेगा। देखिए जो दो गो एग्जाम होता था, एक पीटी और एक मेंस, तो अब झारखंड में यानी jssc में अब दो गो एग्जाम के जगह एक ही गो एग्जाम होगा। मतलब पीटी और मेंस का नहीं एग्जाम देना है, बल्कि एक कॉम्बाइंड एग्जाम देना है जिसमें पीटी और मेंस दोनों ही शामिल होगा। मतलब दो गो एग्जाम नहीं, अब एक ही गो एग्जाम देना है। अब देखते हैं इसके पीछे का रीजन। इसके पीछे राज्य में खाली बड़े पदों पर तेजी तेजी तेज गति से नियुक्त करने की मंशा है। आयोग ने परीक्षा पैटर्न को बदलने का भी फैसला किया है। jssc और कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग के साथ बैठक में यह सहमति बनी है। इसके बाद यह परीक्षा से रिजल्ट निकालने के लिए jssc परीक्षा संचालन नियमावली 2015 में संशोधन किया जा रहा है। देखिए अब तक जो नियम था 2015 का नियम को बदला जाएगा, क्योंकि देखिए उसके नियमों में परिवर्तन करके नया नियम लागू कर दिया जाएगा, क्योंकि देखिए अब दो तो एग्जाम होगा नहीं, अब होगा एक ही एग्जाम। संशोधन का प्रारूप तय हो जाने के बाद कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। उल्लेखनीय है कि jssc राज्य सरकार के कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग द्वारा अधिसूचित नियमावली के तहत ही परीक्षा का आयोजन कराता है। अब देखिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 2021 को नियुक्तियों का साल घोषित किया है। देखिए 2021 को नियुक्ति का साल घोषित किया है मुख्यमंत्री ने, है ना। ऐसे में कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा खाली पदों पर नियुक्ति की जा सके, इसलिए आयोग की ओर से यह पहल की जा रही है। मेरे प्यारे साथियों, मैं आप लोगों को बता दूं, जो दो गो एग्जाम होता था पीटी और मेंस, इस दो एग्जाम के बीच में बहुत दिनों का गैप मिलता था। पीटी होने के लगभग दो तीन साल बाद मेंस होता था, ऐसा भी हुआ है है ना। फिर देखिए कोई कोई मामला में तो कोर्ट कचहरी का चक्कर लग जाता था, मतलब बहुत लंबा ड्यूरेशन लगता था। तो अब इसको हटा, इसको अब बदलने का निर्णय लिया गया, तो ये हमारे हमारे लिए बहुत ही अच्छा गुड न्यूज है, क्योंकि आप देखिए पीटी और मेंस के चक्कर में टाइम बर्बाद नहीं होगा। बस एक ही एग्जाम आपको क्वालिफाई करना है, अगर क्वालिफाई हो गए तो ठीक है, और नहीं हुए तो अगला एग्जाम के लिए तैयारी करना है, है ना। चलिए अब बात को हम लोग पूरा समझते हैं डिटेल में। और अभी अभी नियुक्ति के लिए ये प्रावधान, देखिए प्रावधान क्या, देखिए नियम को, राज्य कर्मचारी चयन आयोग की वर्तमान परीक्षा नियमावली के पहले पीटी और फिर मेंस की परीक्षा लेने का प्रावधान है। नियमावली में पीटी की परीक्षा लेने का इसलिए प्रावधान किया गया क्योंकि JSSC द्वारा ली जाने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में एक लाख से डेढ़ लाख तक छात्र आवेदन करते हैं। इतने अधिक संख्या में छात्र के आवेदन करने के कारण एक परीक्षा से परीक्षाफल का प्रकाशन के गुणवत्तापूर्ण नहीं माना जाता है। इस कारण से पीटी के माध्यम से जितने रिक्त पद हैं उससे दस गुना अधिक छात्रों का चयन किया जाता है। फिर मुख्य परीक्षा के माध्यम से अभ्यर्थियों का चयन किया जाता है। फिर अंतिम परीक्षा का प्रकाश, अंतिम परीक्षा फल का प्रकाशन किया जाता है। देखिए अब तक जो नियम था, क्या नियम था कि पहले पीटी का एग्जाम होता था और जितना भी कैंडिडेट्स अप्लाई करते थे उसका दस गुना, देखिए जितना भी वैकेंसी था उसका दस गुना स्टूडेंट को पास किया जाता था। उसके बाद उन्हीं स्टूडेंट्स को मेंस लिया जाता था, उसके बाद फाइनल परिणाम घोषित किया जाता था। लेकिन अब यह नियम बदलने वाला है। साथ के साथ देखिए और न्यूज को देखिए क्या कहता है न्यूज में, एक लाख नियुक्ति के लिए परीक्षा लेगा कर्मचारी चयन आयोग। देखिएगा एक लाख परीक्षा, देखिए एक लाख मतलब अभी एक लाख वैकेंसी निकलने वाला है my dear, एक लाख बहुत बड़ी मतलब बहुत ज्यादा नंबर होता है, है ना। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि राज्य सरकार फिलहाल एक लाख रिक्त पदों के विरुद्ध नियुक्त करने की स्थिति में है। इसमें शिक्षक के लिए पच्चीस हजार से अधिक रिक्त पद हैं। पुलिस व सचिवालय में रिक्त पदों पर नियुक्त के लिए भी प्रतियोगिता परीक्षा हो सकती है। JSSC द्वारा जो प्रतियोगी परीक्षा ली जाती है उसमें हाई स्कूल, प्राथमिक स्कूल प्रतियोगिता पर है ना, प्रतियोगिता परीक्षा, ग्रेजुएट लेवल कंबाइंड परीक्षा, एनएमए, देखिए प्रतियोगिता परीक्षा अन्य शामिल होते हैं। मतलब इस JSSC में बहुत सारा पद, बहुत सारा डिपार्टमेंट का निकल के JSSC होता है, बहुत सारे डिपार्टमेंट का मिला करके JSSC का एग्जाम लिया जाता है और JSSC क्वालिफाई करने के बाद विभिन्न विभिन्न विभागों में भेज दिया जाता है। अब देखिए नियुक्तियों में स्थानीय के पेंच, देखिए को राज्य सरकार ने सुलझाया। जो भी हम लोग का नियुक्ति के नियुक्तियों में स्थायी कर जो था स्थानीयता, इसमें कुछ विवाद चल रहा था, उस विवाद का भी सुलझाव हो सुलझाव हो चुका है। अब चलिए देखते हैं इस मुद्दे में क्या कहा जा रहा है। तो सरकार के शीर्ष देखिए सर, सरकार के शीर्ष स्तर से मिली जानकारी के अनुसार स्थानीय के मुद्दे को सुलझा लिया गया है।
तृतीय एवं चतुर्थ वर्ग के पदों पर नियुक्ति को लेकर स्थानीय जो स्थानीयता कहीं बाधा नहीं है, क्योंकि सोनी कुमारी बनाम झारखंड सरकार मामले में कोर्ट ने तेरह अनुसूचित जिलों, देखिए अधिसूचित जिलों में नियुक्ति के मामले में केवल उसी जिले के स्थानीय लोगों की नियुक्ति संबंधी प्रावधान को रद्द कर दिया है। देखिए, उसके बाद फरवरी 2021 में राज्य सरकार ने 11 गैर अधिसूची जिलों के लिए भी इसी तरह के प्रावधान को रद्द कर दिया है। इस कारण अब पूर्वी, अब इस इस कारण अब पूर्व के स्थानीय नीति के तहत नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने में किसी प्रकार का व्यवधान नहीं है। जरा गौर फरमाइएगा, इस इसका भी निपटारा हो गया। लेकिन इससे भी बड़ा जो एक न्यूज आ रहा है, इस न्यूज को देखिए, ये अभी बहुत ही काम का न्यूज है। वैसे स्टूडेंट्स जो अभी अभी टेंथ पास किए हैं और वैसे स्टूडेंट जो अभी अभी टेंथ पास किए हैं और ट्वेल्थ पास किए हैं, उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आ रहा है। चलिए इस न्यूज को देखते हैं। तो देखिए यह न्यूज क्या कहा जा रहा है। इधर झारखंड से मैट्रिक इंटर करने वाले को ही थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरी देने में के मामले में महाधिवक्ता की महाधिवक्ता से राय मांगी। देखिए इधर झारखंड से मैट्रिक इंटर, जो भी बच्चे मैट्रिक और इंटर झारखंड से दिए हुए हैं, तो ऐसे कैंडिडेट्स को थर्ड और फोर्थ ग्रेड की नौकरियों में प्रीफरेंस दिया जाएगा, है ना। अब देखिए न्यूज देखते हैं, चलिए न्यूज क्या कहता है। तो देखिए न्यूज कह रहा है, झारखंड से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पास करने को ही करने वाले को ही राज्य में थर्ड और फोर्थ ग्रेड के पद पदों पर नौकरी हो, इसके लिए कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग ने प्रस्ताव तैयार किया है, कर लिया है। झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग, जिसको हम लोग बोलते हैं JSSC, द्वारा इस तरह के पदों के लिए परीक्षा का संचालन किया जाता है। इस उद्देश्य से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग, जिसको हम लोग JSSC बोल रहे हैं, संचालन नियमावली 2015 में संशोधन के लिए तैयार प्रस्ताव पर अब महाधिवक्ता की राय मांगी गई है, क्योंकि यह बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि झारखंड के मूल निवासी जो किसी कारण दूसरे राज्यों में या दूसरे राज्यों में नौकरी करते हैं, रहते हैं या फिर नौकरी करते हैं, वो या फिर व्यवसाय करते हैं, उनके बच्चे भी वहीं वहीं से मैट्रिक या इंटर की परीक्षा पास की है। जाहिर सी बात है, जो व्यक्ति झारखंड से बाहर रहा है तो उसके बच्चे भी झारखंड से बाहर ही पढ़े होंगे, है ना। फिर उन्हें यह तृतीय चतुर्थ वर्ग वर्ग के पदों पर नौकरी नहीं मिलेगी। तो यह भी एक बहुत ही न्यूज है, अच्छा न्यूज है। अब इसको देखिए, अच्छा है बुरा है, आप लोग इस पर विचार कीजिए। मेरे प्यारे साथियों, इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट नौकरी से संबंधित और शिक्षा से संबंधित लेटेस्ट अपडेट के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और ताकि हम आप लोगों को लेटेस्ट अपडेट शिक्षा एवं नौकरी से संबंधित अपडेट देते रहें। धन्यवाद।